पुष्पा को जब दीप्ति से खबर मिली कि अश्विन और भास्कर ना तो कॉल उठा रहे हैं और ना ही मैसेज का रिप्लाई दे रहे हैं तो पुष्पा भी बाकी लोगों की तरह घबरा जाती है और दोनों के बारे में सोचने लग जाती है कि आखिर दोनों कहाँ गए होंगे और कैसे होंगे। जब भास्कर ट्रिप के लिए निकल रहा था तो उसके बेटे ने उसे रोकना चाहा, जिसे कोई समझ नहीं पाया। अगर उस दिन सभी लोग समझ जाते कि बच्चा क्या कहना चाहता है तो शायद अश्विन और भास्कर के साथ जो कुछ हुआ वो नहीं होता। जब भास्कर की पत्नी को पता चलेगा कि उसका पति प्रार्थना की वजह से नहीं रहा तो क्या करेगी भास्कर की पत्नी? प्रार्थना के साथ। अगर प्रार्थना स्टेटमेंट में पुलिस को बता देती कि उसकी कार से कोई टकराया था, उछलकर गिरा था तो पुलिस उसके खिलाफ भी एफआईआर करती। इसलिए प्रार्थना ने पुलिस को सच नहीं बताया, बल्कि सच के बारे में अपने पापा को बताया ताकि उसके पापा उसे जैसे तैसे करके बचा ले। क्या प्रार्थना सभी को बता देगी कि उसके कार से कोई टकराया था जो उछलकर गिर गया था? होगी चारों तरफ़ उदासी जब सभी लोगों को पता चलेगा कि अश्विन और भास्कर के साथ क्या हुआ है। सभी लोगों को ये खबर चिराग बताता है। पुलिस चिराग को वो बाइक दिखाती है जिस बाइक से अश्विन और भास्कर ट्रिप के लिए निकले थे। बाइक देखने के बाद चिराग घबरा जाता है और नीचे बैठकर रोने लग जाता है और सभी लोगों को बता देता है कि आखिर अश्विन और भास्कर के साथ क्या हुआ।